चलिए शुरुआत कर लेते हैं कमोडिटी 10 बजे की 10 बड़ी एग्री मार्केट की खबरों के साथ, जहां पर जीरे में फिर से Recovery दिख रही है। अब बाजार को इंतजार है कि किस तरह के सोइंग के नंबर निकल कर आते हैं। इस बार कहा जा रहा है कि गुजरात और राजस्थान दोनों बड़े स्टेट में जीरे की सोइंग कम हो सकती है। छब्बीस सात सौ के करीब भाव है, निचले स्तरों पर थोड़ी Recovery जरूर दिख रही है। हालांकि इंटरनेशनल मार्केट को लेकर पिक्चर अभी भी क्लियर नहीं है। धनिया सुस्ती दिख रही है 7250 के नीचे, कमजोर मांग, कैरी ओवर स्टॉक भी है और इस सीजन भी यहां पर बुआई कम ही रहेगी। हल्दी 13,700 के करीब, निचले स्तरों पर कल अच्छी Recovery यहां पर दिखी थी। लोअर लेवल पे लोगों को लग रहा है कि यहां पर खरीदना चाहिए। ग्वारगम, ग्वारसीड अच्छे काफी मुनाफा वसूली के साथ दोनों ही काउंटर में यहां पर थोड़ी Recovery यहां पर कल के सत्र में दिख रही थी। अब देखते हैं आगे क्या होते हैं, लेकिन अभी भी फसलों को लेकर कहा जा रहा है कि काफी डैमेज हुआ है, यील्ड कमजोर है। जो अराइवल्स के नंबर है जो पिछले साल के मुकाबले अब तक काफी कम रहे हैं। ग्वारसीड, ग्वारगम, कैस्टर लगातार जबरदस्त तेजी के बाद अब पिछले दो तीन सत्रों से कैस्टर सीड में भी मुनाफा वसूली दिख रही है। भाव आ चुका है 6750 के आसपास, दो सत्र में करीब करीब दो सौ रुपए ये फिसल चुका है। कैस्टर सीड के बाद कपास, जहां पर दायरे में ही कारोबार हो रहा है या डाउनवर्ड प्रेशर ही यहां पर बना हुआ है 1525 के आसपास। सनफ्लावर को देखें तो 1200 के नीचे है, ऊपरी स्तरों पर यहां पर भी मुनाफा वसूली दिख रही है, एक तरफा तेजी दिख रही थी। और कपास 1580 के करीब। वहीं कपास खली की बात करें तो सीमित दायरे में है, दिसंबर का वायदा 2930 के नीचे है, नरमी का रुख यहां पर दिख रहा है। कपास खली के बाद आखिरी काउंटर है कॉटन वॉश ऑयल का, जो 1200 के करीब है, हल्की नरमी यहां पर भी ऊपरी स्तरों पर दिख रहा है। चलिए हमारे साथ रवि देवरा है कुंवर जी ग्रुप से। रवि जी, सबसे पहले जीरे पर बताइए क्या खबर है आपके पास, फंडामेंटल्स भी बताइए, फिर उस भाव के हिसाब से बताइए क्या करना चाहिए।
गुड मॉर्निंग। डेफिनेटली वही न्यूज़ है। मीन्स पर्टिकुलर अभी जो मार्केट के एक्सपेक्टेशंस है कि शायद सोइंग है वो uh, थोड़ा बहुत कम होगा एंड पर्टिकुलर अगर प्राइसेस इस हिसाब से टेपिड रही uh, तो मेरे हिसाब से ये एक uh, सही रैशनल भी है। सेकंड जो फैक्टर है uh, वो है डिमांड। थोड़ी जो डोमेस्टिक डिमांड है ड्यू टू फेस्टिविटी वो भी थोड़ी स्ट्रांग है, तो मेरे हिसाब से एक uh, थोड़ा शॉर्ट कवरिंग और यहाँ पे एक्सटेंड हो सकता है। हालांकि मीन्स बहुत बड़ी तेजी के लिए एक बार फंडामेंटली अक्टूबर एंड से ये डेटा चालू हो गया उसके बाद हमें रिवाइज करना होगा। अभी के लिए छब्बीस हजार सात सौ करीब बाय करें, स्टॉप लॉस छब्बीस हजार पांच सौ का इंट्राडे लगाए और अपर साइड सत्ताईस हजार दो सौ तक के लेवल दिखने चाहिए।
विश्वमोहन, आपके पास हम वापस पहुंच रहे हैं, लेकिन क्योंकि मार्केट के लिहाज से इस समय हरियाणा के अंदर और खासकर कांग्रेस पार्टी का क्या हो रहा है ये बहुत ज़रूरी है, ये मार्केट को बहुत अच्छे से कैलकुलेट करेगा। सुमिता इस बीच मेरे साथ कांग्रेस हेडक्वार्टर से है। सुमिता जरा बताएं, कोई रुझान ये नहीं कह रहा था कि आ, पर पचास सीटें तक आ जाएंगी, लेकिन अभी रुझान जो मिले हैं उस हिसाब से तो ऐसा लग रहा है कि कांग्रेस को बहुत कांटे की टक्कर और बहुत मुश्किल होने जा रही है। जरा बताएं इस समय क्या प्रॉब्लम चल रही है और इस समय मूड और माहौल क्या है कांग्रेस हेडक्वार्टर्स के अंदर जहां पे आप खड़े हैं?
जी कौन जी डिम्पी, जैसा आप देखेंगे कि कांग्रेस जो है वो अर्ली लीड्स मेंटेन कर रही है। हाउएवर बीजेपी जो है वो बोल रही है कि ये अर्ली लीड्स है, इनको इतना जल्दी सेलिब्रेट करने की ज़रूरत नहीं है। मैं यहाँ पे कांग्रेस हेडक्वार्टर्स में हूँ जहाँ पे सेलिब्रेशंस ऑलरेडी शुरू हो चुके हैं। यहाँ पे कुछ पोस्टर्स और बैनर्स आप देखेंगे जो राहुल गांधी की मोहब्बत की दुकान अलेजेडली जैसे उन्होंने अपना चलाया था न्याय यात्रा के टाइम पे, उनको प्रमोट कर रहे हैं। और यहाँ पे जलेबियाँ भी बट रही हैं। इनफैक्ट मैं अपने कैमरा पर्सन को बोलूँगी कि हमें यहाँ पर आके ज़रा दिखाएं, ज़रा दिखाएं कि सेलिब्रेशंस किस तरीके से हो रहा है। तो यहाँ पे जलेबियाँ ऑलरेडी बटना शुरू हो गई है। डिम्पी, ये जो इलेक्शन है ये इंपॉर्टेंट इसलिए भी है कि कांग्रेस पार्टी को नियरली राइट ऑफ कर दिया था 2014 इलेक्शंस के बाद, 2019 लोकसभा इलेक्शंस के बाद, और इस साल में भी अगर आप देखेंगे इलेक्शन से पहले पहले तक बीजेपी बोल रही थी कि ये कांग्रेस मुक्त भारत होने वाला है और कांग्रेस ने उस समय 99 सीट्स जीती थी। तो ये इलेक्शन उस उस नज़रिए से इंपॉर्टेंट है। ये इलेक्शन इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये लोकसभा इलेक्शंस के बाद का फर्स्ट असेंबली इलेक्शंस हो रहे हैं जम्मू एंड कश्मीर में और हरियाणा में, और इनसे क्या नतीजे बाहर आते हैं वो डेफिनेटली एक सेंटिमेंट तो चेंज करेगा ही। जैसा कि बहुत सारे लीडर्स यहाँ पे हम।
तो और अपडेट आपके पास मिलता है तो आप हमको बताइएगा ज़रूर, और जैसे भी कोई और अपडेट आए तो हमको ज़रा नोटिस कराएगा, क्योंकि अब मार्केट्स में आज ट्रेड हो रहा है और इन दोनों स्टेट्स का जो भी इम्पैक्ट आएगा वो इम्पैक्ट मार्केट पे कैलकुलेट भी होगा। तो फिलहाल कांटे की टक्कर से दिख रही है, लेकिन कुछ तस्वीरें हमको पहले की हैं और ये इसमें तैयारी उन्होंने की हुई थी, लेकिन अभी रुझान ये बता रहे हैं कि कहीं तैयारी पे पानी ना फिर जाए, तो इसलिए बीजेपी अभी लीड कर रही है इसके अंदर। ये आपको कुछ नोटिस हम ज़रूर करवाना चाहेंगे। ये आज बारह साढ़े बारह बजे तक तो और चलेगा, देखते हैं क्या होता है। लेकिन ट्रस्ट मी, अगर हरियाणा में कांग्रेस हारती है और बीजेपी जीतती है तो मोदी यूफोरिया जिसको आप बोले या मोदी का मैजिक, वो हंड्रेड परसेंट ख़त्म नहीं हुआ। ये बात अच्छे से समझ में आ जाएगी मार्केट को भी। ठीक है जी, बहुत बहुत शुक्रिया हम दोनों को अभी नोटिस करवाने के लिए। मैं विश्वमोहन के पास वापस चल रहा हूँ और काकी आपको कमोडिटीज़ के बात पूरी रखें, फिर मनीष संथोलिया के साथ भी जुड़ेंगे। Vishwamohan, back to you. Sorry थोड़ा हमको जाना पड़ा कांग्रेस हेडक्वार्टर्स।
चलिए, क्योंकि आज इक्विटी मार्केट काफ़ी वॉलेटाइल भी है, चुनावी नतीजे दिख रहे हैं राज्यों के, तो उस पर भी नजर रखना जरूरी है। चलिए रवि जी के पास चलते हैं। रवि जी, अब नॉन एग्री मार्केट की बात करते हैं। सबसे पहले क्रूड, जहां पे मार्केट काफ़ी वॉलेटाइल है। कल हमने तीन परसेंट से ज़्यादा की तेजी दिखी, आज भी अर्ली सेशन में इंटरनेशनल मार्केट में बाजार तेज था, फिर से डेढ़ परसेंट नीचे आ चुका है। क्या हो रहा है सर क्रूड में आगे क्या लग रहा है? छोटा जवाब दीजिएगा।
जड़ से जो सुबह चाइना के मार्केट गैप अप ओपन हुए थे, थोड़ी चाइनीज डिमांड का सेंटिमेंट था। हालांकि अभी तक जियोपॉलिटिकल रिस्क में कुछ डेवलपमेंट निकल के नहीं आए, इस हिसाब से प्राइसेस में एक मुनाफा वसूल है। हालांकि मुझे लग रहा है कि ये थोड़ा शॉर्ट लिव है, बहुत ज्यादा करेक्शन नहीं दिखना चाहिए। बाय एंड डिप्स का स्ट्रेटेजी रखे।
Six three four zero के करीब क्रूड बाय करें, stop loss six two eight zero, target would be sixty five hundred.
Okay, यानी आपको लग रहा है अभी भी तेजी क्रूड की इंटैक्ट है जिस तरह के माहौल है। सर gold, silver और पूरे बेस मेटल्स की बात कर लेते हैं, वहां पर आज काफी बिकवाली दिख रही है, मुनाफा वसूली भी कह सकते हैं। एनडीआरसी जो नेशनल डेवलपमेंट रिफॉर्म कमीशन है चाइना का, जो थर्ड सबसे लार्जेस्ट स्टेट बॉडी है, इंस्टीट्यूशंस हैं, उनके बयान आए हैं कि अभी भी चाइना को लेकर दिक्कतें हैं। क्या लग रहा है मेटल्स में और मुनाफा वसूली बढ़ सकती है क्या, खास करके चांदी में और बाकी इंडस्ट्रियल मेटल्स में?
जर से वो जस्टिफाई कर रहे थे कि उन्होंने पैकेज क्यों इतना बड़ा अनाउंसमेंट किया। हालांकि इस हिसाब से आज थोड़ा मेटल्स नर्वस है। मुझे लग रहा है कि इसमें जिंक को एक बाइंग की अपॉर्चुनिटी के दौर पे देखना चाहिए। 283 पे जिंक बाय करें, टारगेट 290 का होगा, 279 का स्टॉप लॉस लगा है। थोड़ा बुलियन में मुनाफा वसूली होगी, पर्टिकुलर gold में जियोपॉलिटिकल रिस्क है, इस हिसाब से स्टॉप लॉस जरूर से लगाए। बट gold में मुनाफा वसूली का रीजन है वो है यूएस के बॉन्ड यील्ड, लगातार ये बॉन्ड यील्ड इंच अप हो रही है, तो इससे थोड़ा सेंटिमेंट वीक होगा। 76 के करीब बेच है, स्टॉप लॉस 76,280 का लगा है। आज थोड़ा इनिशियल प्रॉफिट बुकिंग 75,400 तक gold में आता हुआ दिख सकता।
यानी आपको यहाँ पर गिरावट दिख रही है gold में, लेकिन जिंक यहाँ पर गिरावट में खरीदने की सलाह आपकी तरफ से। शुक्रिया रवि जी, आपने वक्त निकाला, हमारे दर्शकों को तमाम तरह की राय दे दी। चलिए वक्त के बाद हम इक्विटी मार्केट की तरफ वापस फोकस करेंगे।